ठी सार रेटिंग वाले बेमित्रा के दामन में लगा दाग बेमित्रा में लगवक 35,000 के आबादी वाले नगर पालिका जिसमें 21 वार्ड हैं पूरे शहर की सफाई के लिए सफाई कर्मचारी वा संसादन परियाप्त हैं पर फिर भी नियमित्रा के लिए तरस्ता रहता है इन दिनों शहर के नवीन बजार इस्तिस सारवजरिक मुत्राले वा नया पारा में वाडवासी गंदगी से परिशान है वाडवासियों वा पार्शत द्वारा नगरपाली का प्रशासन से लगाता शिकायत करने के बाद भी वाड़ में सफाई विवस्ता में सुधार नहीं हुआ है वाड नमबर 18 सबजी वजार वा इस्तित तलाब किनारे तथा भद्रकाली मंदर के आसपास गंदगी का आलम है यहाँ पर आने वाड़ जाने वालों को वाडवासियों को भारी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है वही पास इस्ति दुकानदारों का कहना है कि कच्रा नहीं उठाने से अभी गर्मी के दिनों में तेज अंदर हवाओं से कच्रा उठका दुकानों के पास इखटा हो जाता है वाडवासियों ने बताया है कि वाड़ों में डो टू डोर कच्रा एकत्र करने वाले करमचारियों द्वारा कच्रा एकत्र कर उसे तलाब किनारे खाली जगह पर फेक दिया जाता है घरगर कच्रा संगरहन के रिये ट्रेक्टर है सफाई कर्मचारी के वेतन पर हर छे माल लगबग 6 लाख रुपए खर्च होते हैं लगबग 2 लाख रुपए डीजल और 35,000 रुपए कीट नाशक दवाओं पर व्यो होता है फिर भी लोगों को गंदगी से दिजात नहीं मिल रही है जबकि शहर के सभी कच्रों को पिपर भटा के पास रखा जाता है लेकिन उस स्थान में ले जाने के बजाए सफाई कर्मचारी वाड में ही खाली जगे देखकर गीला सुका सभी कच्रे को खाली जगे पर फैंक देते हैं लेक निये हैं कि अंतरगा तीन स्थार रेटिंग में बेमेत्रा नगर पालिका को भी स्थान मिला है देश के 123 निकायों को 3 स्थार रेटिंग दी गहिए जिसमें बेमेत्रा भी शामिल था और यहां पे उस कचड़े को गलने पर बहुत बद्बू आती है और यहां पे साफ सपई रहती ने हमेशा वही कंडिशन रहता है इसलिए नगरपली का से अनुरोध है कि यहां पे कचड़ अगरा ना पहला है और स्वयूफ तो मतलग किये कि यहां पे थोड़ा सा जांच किय जाए कि हमेशा कचड़ा रहता है और यहां पे साफ सपई बहुत लेड़ से होती है कि मैं सेयदा मेरे दी बजार पार अवार्ड नंबर 18 से बोल रहा हूं यहां पे सामने कचड़ा फेक दिया गया है टेक्टर से उन्डेल करके भग गया है और सब यहां दुकान में सब तो जाएं पर शॉनल से सब्सक्रांट कर सबस्क्राइब है रहा है उसको उठाया जाएं कि हैं तुक्रा यहां पिर डंड़ को जाएं बाद करे श्क्राइब करेंगे